हेलो फ्रेंड्स, मैं समीर अहमद आपका अपने यूट्यूब चैनल Reasoning King पे स्वागत करता हूं। तो फ्रेंड्स, आज मैं CALENDER रीजनिंग का इम्पोर्टेंट चैप्टर है, इसका कुछ इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस लेकर आया हूं जो कि एग्जाम्स में बार-बार पूछा जाता है। तो फ्रेंड्स, ऐसे क्वेश्चन को किस तरह से हम लोग बनाएंगे, बस आप इसी तरह क्वेश्चन के साथ एंड तक बने रहें जिससे ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा आपको हो सके। तो फ्रेंड्स, हम लोग आते हैं अब क्वेश्चंस की ओर। तो फ्रेंड्स, सबसे पहला क्वेश्चन जिसमें आपको लिखा गया कि यदि वर्ष 1997 में गणतंत्रता दिवस संडे के दिन मनाया गया, रविवार के दिन मनाया गया था, तो उस वर्ष स्वतंत्रता दिवस किस दिन मनाया गया होगा। तो फ्रेंड्स, ऐसे क्वेश्चन को हम लोग बनाते किस तरह से हैं, तो चलिए आते क्वेश्चन की ओर। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे हम लोग को दिया गया है कि 1997 में गणतंत्रता दिवस, मतलब हम लोग मान लेते हैं कि यहाँ पे आपका 26 जनवरी, ये 26 जनवरी जो है, 26 जनवरी, 26 जनवरी 1997, 1997 ये हमको दिया हुआ है, ये संडे है, ये संडे है जो कि हमको गिवन है, ये मेरा गिवन है। देन हमको फाइंड करना है कि फिफ्टीन अगस्त, 15 अगस्त 1997 ये दिन कौन सा था या होगा। तो फ्रेंड्स, ऐसे क्वेश्चन में हम लोग जानते हैं कि अगर यहाँ पे, यहाँ पे हम लोग का डेट और मंथ अगर अलग-अलग अगर होता है तो इसको पहले, पहले का जो डाटा दिया गया उसको चेक करना पड़ता है। और चेक करने के लिए हमको दिन का कोड, महीना का कोड, सेंचुरी का कोड, इन सारे कोड को ध्यान में रखते हैं। सारे को ऐड करके उसको 7 से डिवाइड किया जाता है, क्योंकि वीक में हम लोग का 7 डेज होता है। तो फाइनली जो दिन आता है उसमें यहाँ पे ये देखें कि ये दिन हमको शो कर रहा है कि नहीं, क्योंकि यहाँ पे उस दिन से जो रियल का जो दिन आता है उससे ये ज़्यादा या कम हो सकता है। तो अगर यहाँ पे सबसे पहले हम इसको मैच करेंगे कि ये मिलता है कि नहीं, और इस चूंकि इसी के अकॉर्डिंग हमको यहाँ पे आंसर शो करना है। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले आते हैं यहाँ पे हम लोग देखते हैं, तो हम लोग जानते हैं कि जो डेट होता है उसको पहले जेम का तेम लिखेंगे, मतलब 26 है तो 26 लिखेंगे, प्लस जनवरी का कोड होता है 1 फ्रेंड्स, तो हम लोग यहाँ पे 1 लिखेंगे, प्लस 1900 का कोड 0 होता है तो यहाँ पे 0 लिखेंगे, 97 का 97 लिखेंगे और प्लस 97 ईयर में कितनी बार लीप ईयर आया है यह जानने के लिए उसको 4 से डिवाइड करना पड़ता है। तो इसको अगर हम 4 से अगर डिवाइड देंगे तो यहाँ पे हम लोग का 21 आएगा फ्रेंड्स। कितने आएगा? 21। क्योंकि यहाँ पे 4 दूनी 8 हो गया, एक इसको दे देंगे नहीं, 21 नहीं आएगा, यहाँ पे चार चौके सोलह, 24 आएगा। कितना आएगा फ्रेंड्स? 24 आएगा। इन सारे को हम लोग ऐड करते हैं, तो ऐड अगर करेंगे तो सा-, <clears throat> सात चार ग्यारह, ग्यारह और एक बारह, बारह छः अठारह के आठ हाथ में बचा वन, और इसी तरह इसको दे देंगे तो होगा तीन और नौ तीन बारह, बारह और दो चौदह, यानी वन फोर्टी एट। अब इसको फाइनली डिवाइड करेंगे फ्रेंड्स हम लोग सेवन से, तो सेवन से अगर डिवाइड देंगे तो मेरे पास जो रिमाइंडर आएगा, जो रिमाइंडर आएगा, जो शेष आएगा वो आएगा वन, क्योंकि सात दूनी चौदह, सात कम सात, एक रिमाइंडर आया। और हम लोग जानते हैं कि एक में कौन सा दिन आता है फ्रेंड, तो हम लोग जानते हैं कि एक में आता है संडे। एक में कौन सा दिन आता है फ्रेंड, तो एक में संडे आता है, जो कि हमको दिया गया है। एक में हम लोग का आता है संडे, एक में हम लोग का आता है संडे, और यहाँ पे हम लोग का फ्रेंड्स ये संडे ही दिया हुआ, मतलब यहाँ का जो इस डेट का जो दिन दिया गया वो बिल्कुल करेक्ट है, बिल्कुल सही है, तो इसमें बहुत ज़्यादा परेशानी नहीं है। इसको हम लोग बस इसका जो भी दिन आएगा वही मेरा फाइनली आंसर हो जाएगा। तो फ्रेंड्स हम लोग आते हैं यहाँ पे, देखते हैं यहाँ पे फिफ्टींथ है तो ये फिफ्टींथ लिखेंगे, अगस्त है तो अगस्त का कोड थ्री होता है, थ्री लिखेंगे, नाइनटीन हंड्रेड का ज़ीरो होगा और यहाँ पे 97 लिखेंगे और प्लस इसमें भी 97 ईयर में कितनी बार लीप ईयर आया यह जानने के लिए फोर से डिवाइड करते हैं। तो फोर से डिवाइड देंगे तो यहाँ पे भी हम लोग का 24 ही आएगा। अब इन सभी को ऐड करेंगे तो यहाँ सात चार ग्यारह, ग्यारह ग्यारह और तीन चौदह, चौदह पाँच उन्नीस, नौ हाथ में एक, एक इसको दे दस, दस दो बारह, बारह और एक हो गया तेरह, यानी वन थर्टी नाइन आया। अब इसको फाइनली हम लोग अगर सेवन से डिवाइड करेंगे फ्रेंड्स तो हम लोग का यहाँ पे रिमाइंडर आ जाएगा, रिमाइंडर आ जाएगा सात से भागा देंगे, सात एकम सात छः बचा सिक्सटी नाइन हो गया, सात आठ छप्पन, सात नौ तिरसठ, यानी कि हम लोग का रिमाइंडर आ जाएगा, रिमाइंडर आ जाएगा हम लोग का सिक्स, रिमाइंडर क्या आ जाएगा फ्रेंड्स हम लोग का आ जाएगा सिक्स, सात नौ तिरसठ, तिरसठ और छः सिक्स आएगा। और सिक्स में हम लोग जानते हैं फ्रेंड्स के सिक्स में हम लोग का आंसर क्या आता है, तो सिक्स में हम लोग का आता है फ्राइडे, सिक्स में आता क्या है फ्रेंड, तो ये सिक्स में आता फ्राइडे। तो फ्रेंड्स इस तरह से हम लोगों का जो फाइनली आंसर होगा इसका ये होगा फ्राइडे, यही होगा हम लोग का फाइनली आंसर। तो फ्रेंड्स इस तरह के अगर डेट और मंथ अगर अलग-अलग अगर रहता है तो इसको चेक करने की जरूरत पड़ता है। तो फ्रेंड्स हम लोग आते हैं नेक्स्ट सेकंड क्वेश्चन की ओर, जिसमें लिखा गया है कि महेश का जन्म 10 फरवरी को हुआ, यदि उस वर्ष गणतंत्रता दिवस सोमवार को मनाया गया, मतलब वो वर्ष दिया गया नहीं, एक्स वाई जेड कोई भी वर्ष हो सकता है, मनाया गया, तो महेश का जन्म किस दिन हुआ ये हमको बताना है। लेकिन यहाँ पे लिखा गया है गणतंत्रता दिवस, तो हम लोग अपने देश के अकॉर्डिंग ही मान के चलते हैं 26 जनवरी। तो यहाँ पे 26 जनवरी का दिन हम लोग को दिया गया है कि वो दिन जो है मंडे का दिन है। वो दिन कौन सा है, मंडे का दिन है। देन हमको फाइंड करना है कि 10 फरवरी को, उसी वर्ष 10 फरवरी को कौन सा दिन होगा। तो हम बोल सकते हैं फ्रेंड्स कि यहाँ पे 26 जनवरी, ये 26 जनवरी जो है, 26 जनवरी, 26 जनवरी, 26 जनवरी ईयर कौन सा है ये हमको पता नहीं, लेकिन 26 जनवरी को हमको दिन दिया गया है, ये हमको ये मंडे है। और हमको फाइंड करना है कि 10 फरवरी को कौन सा दिन था या होगा। तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे फ्रेंड्स कि एक महीने से अगर दूसरे महीने में अगर हम जा रहे हैं तो इस महीने का, इस महीने का हम लोग इस तरह से, यानी कि हम लोग अगले महीने का जो महीना हमको फाइंड करना उस महीने का हम लोग पहले एक तारीख तक नॉर्मली हम लोग आगे बढ़ सकते हैं। कहने वाला भी ट्वेंटी सिक्स है, twenty seven, twenty eight, twenty nine, thirty, thirty one और ये हो गया आपका एक फरवरी। ये कौन सा दिन हो गया फ्रेंड? तो आपका ये हो गया एक फरवरी। इसको हम लोग नॉर्मली निकाल सकते हैं। ये मंडे है, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday और ये एक फरवरी को हो जाएगा ये संडे। एक फरवरी कौन दिन हो गया फ्रेंड? तो ये हो गया संडे। और हमको फाइंड क्या करना है? तो हमको फाइंड करना है कि दस फरवरी को कौन सा दिन होगा, ये दस फरवरी को कौन सा दिन होगा। तो फ्रेंड्स अब हम लोग क्या करेंगे कि अगर एक महीने का अगर कोई दो डेट अगर मिल गया है तो उन दोनों का डिफरेंस निकालेंगे। क्या निकालेंगे? डिफरेंस निकालेंगे, सेवन से डिवाइड देंगे, जो भी रिमाइंडर आएगा, आगे चूंकि बढ़ रहे तो रिमाइंडर को ऐड करना पड़ेगा और पीछे अगर आएंगे तो रिमाइंडर को घटाना पड़ेगा। तो यहाँ पे हम लोग इन दोनों का जो डिफरेंस है वो हो गया हम लोग का नाइन का। कितने का डिफरेंस हो गया? नाइन का। और इसको अगर हम सेवन से अगर डिवाइड देंगे फ्रेंड्स तो मेरे पास रिमाइंडर आएगा दो। रिमाइंडर कितना आएगा? दो आएगा। तो यहाँ पे अगर हम लोग दो दिन अगर ऐड करेंगे, क्यों ऐड करेंगे? क्योंकि आगे बढ़ रहे हैं, तो दो दिन अगर ऐड करेंगे, संडे है, संडे के बाद मंडे होगा और मंडे के बाद ट्यूसडे होगा। मतलब इसका जो फाइनली जो आंसर होगा फ्रेंड्स, ये मेरा क्या आएगा? तो आंसर बोलेंगे ये मंगलवार होगा। नेक्स्ट आते हैं फ्रेंड्स, हम लोग यहाँ पे लिखा गया कि मैं 200 दिन बाद मंगलवार को यात्रा से वापस आया। मतलब किसी दिन मैं यहाँ पे यात्रा शुरू किया था, निकला था घर से, और यहाँ पे हम रिटर्न कितने दिन आ, कितने दिन बाद आए फ्रेंड्स? तो 200 दिन बाद आए। मतलब इन दोनों के बीच का जो डिफरेंस है ये हमको दिया गया 200 डेज है। ये 200 डेज हम लोग को दिया गया, 200 डेज। ये डिफरेंस जो है, अंतर जो है, अंतर हम लोग 200 डेज का दिया गया। और जिस दिन मैं वापस लौटा है ना, वह दिन हमको दिया गया मंगलवार को, यानी कि हम मंगलवार को वापस लौटे घर, ये मेरा दिया हुआ है। हमसे पूछा जा रहा कि हम किस दिन यात्रा प्रारंभ किए थे। तो फ्रेंड्स हम लोग जानते हैं कि अगर कोई दो डेट का अगर डिफरेंस दिया रहेगा तो सीधा सीधी उसको हम सेवन से डिवाइड करेंगे, जो भी रिमाइंडर आएगा, अगर पहले का दिन निकालना है तो घटा देंगे और आगे का दिन निकालना है तो ऐड कर देंगे। इसको अगर हम सेवन से अगर फाइनली अगर डिवाइड अगर दिया जाए तो रिमाइंडर क्या आएगा, इस पे फोकस करना है। तो सात दूनी चौदह, छः बचेगा, सात होएगा, सात ही आठ ही छप्पन, छप्पन यानी कि हम लोग को हो जाएगा रिमाइंडर आएगा फोर। कितना आएगा फ्रेंड? तो फोर आएगा। अब ये दिन हमको दिया गया है और ये दिन हमको निकालना, मतलब हमको बाइक जाना, तो क्या करेंगे, चार दिन माइनस करेंगे या फिर तीन दिन ऐड भी कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स मंगल में अगर तीन दिन अगर ऐड करेंगे तो ट्यूसडे के बाद वेनसडे, थर्सडे, फ्राइडे, मतलब ये जो हम लोग दिन है, यानी कि हम जिस दिन यात्रा किए थे वो दिन कौन सा था फ्रेंड? तो ये हम लोग का फ्राइडे था। आप यहाँ पे तीन दिन ऐड भी कर सकते हो या चार दिन माइनस भी कर सकते हो, चूंकि वीक में सेवन डेज होता है। अगर हम दो दिन अगर ऐड करेंगे तो फाइव डेज माइनस भी कर सकते हैं, तीन दिन अगर ऐड करेंगे तो फोर डेज माइनस भी कर सकते हैं। तो दोनों ही कंडीशन चलेगा मेरे साथ। तो कहने मतलब है कि इसका आंसर होगा फ्राइडे। या नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, यदि कोई व्यक्ति 20 सितंबर 1998 को सोमवार के दिन अपना जन्मदिन मना रहा है, तो अगला जन्मदिन वह सप्ताह के किस दिन मनाएगा? तो जनरली जन्मदिन जो है वो उसका हर साल में वो डेट आएगा, है ना। तो यहाँ पे फ्रेंड्स हम लोग को लिखा गया कोई आदमी है 20 सितंबर यानी कि 20 सितंबर, 20 सितंबर जो है 1998 को अपना जन्मदिन मना रहा है, लेकिन ये दिन कौन सा दिया गया है? तो ये दिन दिया गया है, ये हम लोग का ये मंडे है, ये मंडे है जो कि हमको ये गिवन है। देन हमको फाइंड करना है, ये मंडे हमको दिया गया है, तो बताना है कि है ना अपना जन्मदिन, तो अगला जन्मदिन वह सप्ताह के किस दिन मनाएगा। मतलब हमसे पूछा जा रहा है कि 20 सितंबर, ये 20 सितंबर जो है 20 सितंबर 1998 को ये किस दिन मनाएगा। तो फ्रेंड्स हम लोग यहाँ पे देख रहे हैं कि यहाँ पे ये हम लोग का ये डेट जो है, है ना, यहाँ पे हम लोग का 1999 हो जाएगा, ये हम लोग का 1999 ये हो जाएगा। तो यहाँ पे हमको क्या देखने को मिल रहा है फ्रेंड्स कि ये दोनों डेट और मंथ दोनों हम लोगों का क्या है, ये सेम है, सिर्फ ईयर डिफरेंस है। तो ईयर डिफरेंस कितने का है फ्रेंड्स, तो ये एक साल का आपको मैंने बताया था कि यहाँ पे ईयर जो है, ईयर जो है अगर एक साल का अगर डिफरेंस होता है तो हम लोग एक रिमाइंडर मानते हैं। क्यों? क्योंकि यहाँ पे ईयर दो तरह का होता है, एक होता है 365 दिन वाला और एक होता है 366 दिन वाला। ये एक लीप ईयर होता है और ये ऑर्डिनरी ईयर होता है। तो हम लोग जनरली ऑर्डिनरी ईयर को ही मान करके चलते हैं। इसको अगर हम 7 से अगर डिवाइड देंगे तो 52 टाइम्स में कट जाएगा और रिमाइंडर यहाँ पे एक आता है, इसलिए यहाँ पे हम लोग इसी ईयर को मान के चलते हैं। और अगर एक साल का डिफरेंस होता है तो एक रिमाइंडर लेके चलते हैं, दो साल का डिफरेंस में दो रिमाइंडर लेकर के चलेंगे। लेकिन हाँ, हमको एक्स्ट्रा ये देखना पड़ता है कि इन दोनों के बीच में 29 फरवरी आता है या नहीं आता है। अगर 29 फरवरी अगर आएगा एक्स्ट्रा तो उसको ऐड कर देंगे एक दिन, जितनी बार 29 फरवरी आएगा उतनी बार एक्स्ट्रा ऐड करेंगे, और अगर नहीं आएगा तो नहीं ऐड करेंगे। तो यहाँ से यहाँ के बीच का डिफरेंस में अगर देखा जाए 20 सितंबर 1998 से 20 सितंबर 1999 के बीच में 29 फरवरी मिलने वाला नहीं है, मतलब यही एक दिन रहेगा, और जिसको फाइनली 7 से डिवाइड देंगे तो डिवाइड लगेगा नहीं। तो हम लोग को कुछ नहीं करना है, ये दिन अगर हमको दिया गया है तो यहाँ पे सिर्फ एक दिन ऐड कर देना है, इसलिए चूंकि आगे की ओर जा रहा, ये अगर मंडे है तो एक दिन अगर आगे बढ़ेगा तो ये हम लोग का ये फाइनली ट्यूसडे आंसर हो जाएगा। फ्रेंड्स नेक्स्ट हम लोग क्वेश्चन आता है जिसमें लिखा गया वर्ष 2015 का सेम टू सेम CALENDER, हूबहू CALENDER क्या होगा, ये हमसे पूछा जा रहा है। तो फ्रेंड्स ऐसे केस में हम लोग डायरेक्ट वे में जानते हैं कि ईयर भी चार तरह का होता है। अगर किसी ईयर को अगर हम 4 से डिवाइड देते हैं, चूंकि चार तरह का होता है, 4 से अगर डिवाइड देंगे, अगर रिमाइंडर 0 आता है तो वो लीप ईयर कहलाता है। और कोई भी ऐसा वर्ष जो लीप ईयर होता है वो हमेशा 28 साल के बाद रिपीट करता है।
अगर रिमाइंडर एक आएगा तो हमेशा छः साल के बाद रिपीट करता है, अगर रिमाइंडर दो आएगा या तीन आएगा तो वह हमेशा ग्यारह साल के बाद रिपीट करता है। तो फ्रेंड्स इसको डायरेक्ट वे में हम लोग बनाने जा रहे हैं कि इसको अगर हम लोग फोर से अगर डिवाइड देंगे, फोर से अगर डिवाइड देंगे तो मेरे पास जो रिमाइंडर आएगा, जो मेरे पास जो रिमाइंडर आएगा फ्रेंड्स, जो रिमाइंडर आएगा वो आएगा थ्री। कितना आएगा फ्रेंड? तो थ्री आएगा। तो ये कहलाएगा ऑर्डिनरी सेंचुरी ईयर थ्री। क्या कहलाएगा फ्रेंड्स? तो ऑर्डिनरी सेंचुरी ईयर थ्री। ये कहलाता है ऑर्डिनरी से ऑर्डिनरी, ऑर्डिनरी ईयर। ये ordinary year ordinary century year नहीं है, ऑर्डिनरी ईयर थ्री कहलाएगा। क्या कहलाएगा? ऑर्डिनरी ईयर थ्री। और जब ऑर्डिनरी ईयर थ्री होता है फ्रेंड्स तो यहाँ पे क्या करते हैं कि हम लोग इसमें ग्यारह साल ऐड करते हैं। ऑर्डिनरी ईयर टू हो या थ्री हो उसमें ग्यारह साल ऐड करेंगे। तो इसमें अगर हम लोग ग्यारह साल अगर ऐड करेंगे फ्रेंड तो ये हो जाएगा दो हज़ार छब्बीस, जो कि मेरा फाइनली आंसर होगा। फ्रेंड्स आप इसी तरह से इन तक वीडियो को, वीडियो को देखते रहें ताकि आपको ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा होता रहे। इसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद। इसके बाद मैं अगला वीडियो लाने जा रहा हूँ, देखिए इसका फ़ायदा उठाइए। हेलो फ्रेंड्स, तो हम लोग आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, CALENDER, CALENDER का, जिसमें अगला क्वेश्चन लिखा गया है कि सुधीर का जन्म 28 दिसंबर को रविवार के दिन हुआ और जिस वर्ष उसका जन्म हुआ वह शताब्दी वर्ष था। तो हमको फाइंड करना है कि वह कौन सा शताब्दी वर्ष था जिस दिन उसका जन्म हुआ, जो कि हम लोग को ऑप्शंस में दिया गया है। तो ऐसे फ्रेंड्स, ऐसे क्वेश्चन को हम लोग क्या करते हैं कि ऑप्शन को हिट करके बना सकते हैं, या हमको चेक करना है कि ऐसा कौन सा सेंचुरी ईयर है कि जिस दिन, है ना, जिस दिन उसका जन्म हुआ, लेकिन जिस दिन जन्म हुआ वह 28 दिसंबर था और वो दिन था क्या, संडे। तो चलिए हम लोग इसको वन बाय वन करके चेक करते हैं। जैसे यहाँ पे सबसे पहले एक नंबर चेक करते हैं कि क्या हम लोग का 28 दिसंबर, 28 दिसंबर जो है, 28 दिसंबर 1700 को, 28 दिसंबर 1700 को क्या संडे आता है? अगर ये संडे आएगा तो बिल्कुल सही हो जाएगा। तो हम लोग बोलेंगे 28 का 28 लिखेंगे, दिसंबर का 6 हो जाएगा, 1700 का कोड होता है फ्रेंड्स हम लोग का ये 3। इन सभी को अगर ऐड करेंगे, आठ छः चौदह, चौदह तीन सत्रह, सात हाथ में एक, एक इसको दे दिए तो हो गया तीन। थर्टी सेवन को डिवाइड करेंगे सेवन से तो फ्रेंड्स मेरे पास रिमाइंडर आएगा सात पचे पैंतीस, दो, दो आएगा। तो दो में क्या आता है फ्रेंड्स, तो दो में आता है हम लोग का ये मंडे। क्या आता है फ्रेंड्स, तो ये हम लोग का ये आता है मंडे। तो मंडे यहाँ पे हम लोग का चूंकि है नहीं, यहाँ पे हम लोग क्या दिया गया फ्रेंड्स, ये संडे दिया गया, इसलिए हम लोग का ये गलत हो जाएगा, ये नहीं हो पाएगा। नेक्स्ट अगर हम लोग 1800 को अगर चेक करते हैं, बी नंबर ऑप्शन को अगर चेक करते हैं तो बी नंबर ऑप्शन में क्या है फ्रेंड्स कि यहाँ पे हम लोग का देखें कि 28 दिसंबर या 28 दिसंबर, 28 दिसंबर 1800, 1800 इसमें हमको दिन आना चाहिए संडे। तो चलिए यहाँ पे देखते हैं, ये हो जाएगा 28 हो जाएगा, दिसंबर का 6 हो जाएगा, 1800 का 2 होता है, सभी को ऐड करेंगे अट्ठाईस दो तीस छः छत्तीस, थर्टी सिक्स और डिवाइड करेंगे से, सेवन से तो रिमाइंडर आ जाएगा हम लोग का ये वन। क्या आएगा फ्रेंड? तो ये वन आएगा। और वन में क्या आता है फ्रेंड? तो हम लोग जानते हैं वन में आता है संडे, बिल्कुल सही है। हम लोग को सेंचुरियर है, ठीक है, लेकिन ये लीप सेंचुरियर नहीं है, इसलिए एक्स्ट्रा घटाने का कोई लफड़ा नहीं है। तो ये हम लोग का संडे आ रहा है, यहाँ पे संडे दिया गया मतलब बिल्कुल करेक्ट है, इसलिए आंसर हम लोग का ये सी नंबर ऑप्शन 1800 हो जाएगा। नेक्स्ट आता है फ्रेंड्स, हम लोग यहाँ पे लिखा गया सेवन में कि अरुण रविवार के, अरुण रवि से 157 दिन बड़ा है, यानी कि यहाँ पे अरुण है, ये अरुण है, अरुण है, ये अरुण है, अरुण है जो रवि से एक सौ सत्तावन दिन बड़ा है, ठीक है। तो यहाँ पे ये रवि से, यहाँ पे ये है रवि, रवि से 157 दिन बड़ा, ये 157 दिन बड़ा है, ठीक है। और नेक्स्ट लिखा हुआ है कि रवि अविनाश से जो है 165 दिन बड़ा है। रवि जो है ये अविनाश से, ये हो गया अविनाश, अविनाश से जो है 165 डेज, 165 डेज क्या है, ये बड़ा है, ठीक है। और फिर बोला अगर रवि का जन्म संडे को होता है, ये रवि का जन्म यानी इसका जन्मदिन हमको फ्रेंड्स ये दिया गया, किस दिन हुआ, तो इसका जन्म हुआ संडे का, ये हमको दिया गया, ये हमको गिवन है, ये हमको गिवन है। देन हमको फाइंड करना है कि अरुण और अविनाश, ये अरुण और अविनाश का जन्म क्रमशः किस दिन हुआ। तो फ्रेंड्स हम लोग जानते हैं कि इन दोनों, है ना, इन दोनों का जो जन्म का जो डेट का जो डिफरेंस है वो कितने का दिया गया है, 157 डेज दिया गया है। तो हम लोग जानते हैं कि अगर डेज अगर डिफरेंस दिया रहता है तो डायरेक्ट उसको हम लोग क्या करेंगे, सेवन से डिवाइड दे देंगे। जैसे इसको अगर हम लोग सेवन से अगर डिवाइड देंगे, सेवन से अगर डिवाइड देंगे तो मेरे पास जो रिमाइंडर आएगा, मेरे पास जो रिमाइंडर आएगा सात दूनी चौदह, एक बचेगा इसको दे देंगे, सात दूनी चौदह तीन सत्रह, यानी कि हम लोग के पास तीन रिमाइंडर आएगा। कितना आएगा फ्रेंड्स, तो तीन रिमाइंडर आएगा। अब रवि का जन्म हुआ है, अरुण का जन्म हमको निकालना है, तो यहाँ पे हमको ये देखना है कि बड़ा कौन है। तो लिखा गया है कि अरुण जो है, अरुण जो है रवि से 157 डेज बड़ा है, ये बड़ा है और ये छोटा है। और हमको जानते हैं कि छोटा का दिन दिया गया है, बड़ा का दिन निकालना है, यानी पहले वाला दिन अगर हमको फाइंड करना होगा, पहले वाला दिन अगर फाइंड करना होगा तो हमको रिमाइंडर को घटाना पड़ेगा। मतलब यहाँ पे संडे में तीन दिन घटेगा, तो संडे से पहले हो जाएगा सैटरडे, सैटरडे से पहले हो जाएगा फ्राइडे, और फ्राइडे से पहले हो जाएगा हम लोग का ये थर्सडे, यानी कि हम लोग का ये आ जाएगा आपको, ये थर्सडे आ जाएगा। क्या आ जाएगा, थर्सडे आ जाएगा। इसी तरीके से हम लोग इधर देखेंगे, यहाँ इन दोनों के बीच का डिफरेंस हम लोग 165 डेज दिया गया, जिसको सात से भागा देंगे तो फ्रेंड्स मेरे पास जो रिमाइंडर आएगा तो बोल देंगे सात दूनी चौदह, यानी कि दो बचा, इसको दे दिए, यानी कि पच्चीस, सात इक्कीस, यानी रिमाइंडर आएगा चार। अब यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स क्या है कि रवि जो है अविनाश से इतना दिन बड़ा था, बड़ा कौन है, रवि बड़ा है, मतलब अविनाश छोटा है, तो छोटा की ओर जाएंगे तो रिमाइंडर को जोड़ेंगे, अब बड़ा की ओर जाएंगे तो घटाएंगे। तो इसका हम लोग का पहले जन्म हुआ, इसका बाद में जन्म होता, बाद की ओर अगर जाते तो रिमाइंडर को क्या करना पड़ता है फ्रेंड, तो ऐड करना पड़ता है। मतलब इसमें हम लोग को चार जो रिमाइंडर आया उसको ऐड करना पड़ेगा। तो चार दिन अगर हम संडे में अगर जोड़ेंगे तो संडे के बाद मंडे, ट्यूसडे, वेडनेसडे, थर्सडे, मतलब इसका भी फाइनली आंसर क्या आ रहा है फ्रेंड, तो थर्सडे आ रहा। मतलब हम बोल सकते हैं कि अरुण और अविनाश का जो जन्म का जो दिन है वो दिन क्या कहलाएगा फ्रेंड, तो ये हम लोग कहलाएगा थर्सडे, जो कि फाइनली आंसर होगा। नेक्स्ट आता है, लिखा गया यदि किसी महीने के तीसरे, यदि किसी महीने के तीसरा सोमवार को सत्रह तारीख है, तीसरा सोमवार कहने का मतलब हुआ कि तीसरा सोमवार कहने का मतलब हुआ कि सत्रह तारीख है, मतलब सत्रह तारीख को हम लोग को सोमवार दिया गया, यानी कि सेवनटीन्थ, सेवनटीन्थ को हम लोग को दिया गया, सेवनटीन्थ को हम लोग को दिया गया कि हम लोग का ये मंडे है, ये हम लोग का मंडे है, मंडे। देन हमको फाइंड करने के बताइए इस महीने में वह कौन सा दिन होगा जो पांच बार आएगा। तो फ्रेंड्स ये हम लोग को देखना पड़ेगा ऑप्शन में। देखिए सत्रह तारीख को मंडे आ रहा है, हमको पूछा जा रहा है कि पांच बार वह कौन सा दिन है जो पांच बार आएगा। तो पांच बार आने का सबसे ज्यादा चांस एक तारीख का बनेगा, दो तारीख का भी बन सकता है, तीन तारीख को भी बन सकता है, क्योंकि अगर एक तारीख को आएगा तो अगला उसमें एक में अगर सात जोड़ेंगे तो आठ आएगा, फिर आठ सात पंद्रह होगा, फिर बाईस होगा, फिर उनतीस होगा, मतलब सबसे ज्यादा चांसेस बनता है एक तारीख को। तो सबसे पहले क्या करते हैं कि हम एक तारीख का दिन को फाइंड करते हैं, एक तारीख का आखिर दिन कौन सा आता है जिसका सबसे ज्यादा चांसेस बनेगा, वो दिन अगर ऑप्शन में रहेगा तो ठीक है, नहीं रहेगा तो दो को चेक करेंगे, तीन को चेक करेंगे। तो इन दोनों का जो डिफरेंस है वो कितने को हो गया फ्रेंड, तो ये सिक्सटीन को हो गया, सेवन से अगर डिवाइड देंगे तो मेरे पास रिमाइंडर जो आएगा वो आएगा दो। तो हम लोग सबसे पहले क्या करते हैं कि यहाँ से हम लोग पीछे आते हैं, क्योंकि हमको पहले वाला दिन पहले फाइंड करना है। तो हम मंडे में अगर हम दो दिन अगर जोड़ेंगे तो मंडे से पहले संडे होगा और संडे से पहले सैटरडे होगा, मतलब एक तारीख को कहलाएगा सैटरडे, एक तारीख को क्या कहलाएगा फ्रेंड, तो ये सैटरडे कहलाएगा। तो सैटरडे का चांसेस सबसे ज़्यादा होगा, यानी कि एक तारीख को अगर सैटरडे है तो अगला आठ को पड़ेगा, फिर पंद्रह को पड़ेगा, फिर बाईस को पड़ेगा, फिर उनतीस को पड़ेगा। तो यहाँ पे हम लोग इस महीने में अगर एक तारीख को अगर हम सैटरडे मान के चलते हैं तो हमको पांच बार दिख जाएगा, ऑप्शन में हमको सैटरडे दिया हुआ है तो बिल्कुल सही है। अगर सैटरडे दिया नहीं रहता तो हम दो तारीख को चेक करते जो कि मेरा फ्राइडे होता, अगर फ्राइडे नहीं आता तो हम तीन तारीख को चेक करते जो कि मेरे पास फ्राइडे के बाद हम लोग का आता है ना, यानी कि सैटरडे है, सैटरडे के बाद हम लोग का दो तारीख हम लोग का संडे होता, दो तारीख नहीं आता तो फिर मंडे को चेक करते, लेकिन चूंकि हम लोग का चार नंबर में हम लोग का आ गया सैटरडे, इसलिए बिल्कुल सैटरडे करेक्ट होगा। नेक्स्ट लिखा गया फ्रेंड्स कि सुरेश जो है राजेंद्र से तीन सौ चौदह दिन बड़ा है, ठीक है, और कमला जो है सुरेश से सत्तर सप्ताह बड़ी है। देखिए ये इसके जैसा ही क्वेश्चन दिया गया, इसके जैसा ही क्वेश्चन है जिसमें क्या बोल रहा कि सुरेश राजेंद्र से तीन सौ चौदह दिन बढ़ा, सुरेश राजेंद्र से तीन सौ चौदह दिन बढ़ा है, ये सुरेश राजेंद्र से, यहाँ पे ये है राजेंद्र, राजेंद्र है और ये है सुरेश, ये है सुरेश। तो बोला कि सुरेश जो है वह राजेंद्र से 314 दिन बड़ा, ये बड़ा है 314 दिन बड़ा है, 314 दिन बड़ा है। और फिर बोला कमला सुरेश से 70 सप्ताह बड़ी है, ये कमला जो है, कमला जो है, कमला जो है वह सुरेश से 70 सप्ताह बड़ी है, सुरेश से 70 सप्ताह बड़ी है। फ्रेंड्स एक सप्ताह में 7 दिन होता है, तो अगर एक सप्ताह में अगर 7 दिन होता है, एक सप्ताह में, एक सप्ताह में 1 वीक में जो है 7 डेज होता है, तो हम लोग का कितना फाइंड करना है, 70 वीक्स फाइंड करना है, यानी सात सत्ते उनचास, चार सौ नब्बे दिन हो जाएगा। यानी कि यहाँ पे हम लोग का लिखा कि कमला सुरेश से 70 सप्ताह बड़ी है, कमला बड़ी है 70 सप्ताह, मतलब 490 दिन बड़ी है, 490 दिन बड़ी। फिर लिखा गया आगे कि कमला का जन्म जो है बुधवार को हुआ, ये कमला का जन्म हम लोग को ये दिया गया कि बुधवार को हुआ, इसका जन्म जो है बुधवार को हुआ है। देन हमको फाइंड करना है कि राजेंद्र का जन्म किस दिन हुआ। तो फ्रेंड्स चलिए हम लोग आते हैं यहाँ पे सबसे पहला कि यहाँ पे अगर देखा जाए तो हम लोग बात कर सकते हैं इन दोनों का जो डिफरेंस है वो कितना है, 490 डेज का है। और इसको अगर हम लोग 7 से अगर डिवाइड करते हैं, इसको अगर हम लोग 7 से अगर डिवाइड करेंगे, 7 से अगर डिवाइड करेंगे तो हम लोग को जो रिमाइंडर जो आएगा, तो रिमाइंडर कितने आया, क्या आएगा फ्रेंड, तो यहाँ पे हम लोग का, हम लोग का इसमें रिमाइंडर अगर देखा जाए तो रिमाइंडर हम लोग का आ जाएगा, यहाँ पे रिमाइंडर अगर देखा जाए सात सत्ते उनचास, यानी कि हम लोग का, यानी कि रिमाइंडर आ जाएगा हम लोग का, अ, उम, इतने दिन का बड़ा है, यानी कि यहाँ पे 70 इतने दे 7 से अगर डिवाइड करेंगे तो सात सत्ते उनचास और सात सत्ते उनचास, यानी कि हम लोग का रिमाइंडर आएगा आपका 0। रिमाइंडर कितना आ जाएगा फ्रेंड, तो हम लोग का 0 आ जाएगा, है ना। 70 सप्ताह बड़ी है, 70 सप्ताह यानी 490 दिन बड़ी है, तो अ, स-, हम लोग का रिमाइंडर आ जाएगा सात सत्ती सत्तर सप्ताह बड़ी है, यानी कि हम लोग को लिखा गया कि कमला जो है सूर्य से 70 सप्ताह बड़ी है, कमला जो है सूर्य से 70 सप्ताह बड़ी है, तो यानी कि हम लोग का कमला सूर्य 70 सप्ताह बड़ी है, तो इन दोनों का डिफरेंस हम लोग इतना दिया गया, 7 से डिवाइड देंगे तो रिमाइंडर आ जाएगा हम लोग का 0। तो 0 अगर आया है फ्रेंड, तो यहाँ पे इसका जन्म अगर दिया गया, इसका जन्म अगर हमको फाइंड करना है तो ये वेडनेसडे के दिन अगर जन्म लिए है तो इसमें हम लोग इसमें जोड़ेंगे या घटाएंगे, ये तो मेरा वेडनेसडे ही आएगा, यानी कि ये मेरा बुधवार है, तो इसमें हम लोग अगर ऐड करते हैं, इसमें अगर हम लोग 0 दिन जोड़ेंगे या घटाएंगे तो ये मेरा बुधवार ही आएगा। ये मेरा कौन सा दिन आएगा फ्रेंड, तो ये बुधवार आएगा। आपको दिन कौन सा दिया गया है, हम लोग का लिखा है यदि कमला का जन्म, यदि कमला का जन्म बुधवार को हुआ तो हम लोग को बताना है कि बुधवार को हुआ, कमला का जन्म बुधवार को हुआ तो राजेंद्र का जन्म कब हुआ। यदि तो राजेंद्र का जन्म कब हुआ, ठीक है। कमला का जन्म बुधवार, इसका ये दिन फाइंड हो गया। और हमको फाइंड करना है राजेंद्र का जन्म कब हुआ, है ना, तो ये हो गया। नेक्स्ट हम लोग को क्या निकालना है, अब हमको इसका अगर दिन अगर निकल गया है तो इसका हम लोग का डिफरेंस निकालेंगे। तो इन दोनों के बीच का डिफरेंस कितने का हो गया फ्रेंड, तो ये इन दोनों के बीच का डिफरेंस हो गया 314। नहीं, इसको अगर हम 7 से अगर डिवाइड देंगे तो यहाँ पे मेरे पास जो रिमाइंडर आएगा वो आएगा 7 से 7 दूनी 14, सात चौका अट्ठाईस, अट्ठाईस यानी कि 2 बचा यानी चौबीस, सात इक्कीस, रिमाइंडर 3 आएगा। रिमाइंडर कितना आएगा, 3 आ जाएगा। सात चौका अट्ठाईस, अट्ठाईस और अट्ठाईस दो तीस, तीस एक तीस, यानी कि हम लोग चौंतीस आया। तो चौंतीस आया तो हम बोल सकते हैं 7 से अगर भागा देंगे तो सात चौका अट्ठाईस, अट्ठाईस उनतीस तीस इकतीस बत्तीस तैंतीस चौंतीस, यानी रिमाइंडर 6 आ रहा। तो 6 यहाँ से यहाँ अगर हम लोग जाएंगे तो इसमें बड़ा कौन दिया हुआ है फ्रेंड्स, तो हम लोग को दिया गया है कि सुरेश राजेंद्र से 314 दिन बड़ा, सुरेश बड़ा था ये छोटा है, तो छोटा की ओर जाएंगे तो हम लोग क्या करेंगे, ऐड करेंगे, मतलब 6 डेज इसमें ऐड करना पड़ेगा या फिर एक दिन घटाना पड़ेगा। तो हम लोग क्या करेंगे कि यहाँ पे 6 दिन जोड़ेंगे या फिर एक दिन घटा देंगे। तो वेडनेसडे से पहले क्या हो जाएगा फ्रेंड्स, ये हो जाएगा हम लोग का ट्यूसडे। इसलिए हम लोग फाइनली राजेंद्र का जन्म हम लोग का मंगलवार को हुआ और हम लोग का सुरेश का जन्म कब हुआ, तो ये बुधवार को हुआ। इस तरह से हो जाएगा आंसर। तो फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन है इस तरह से, जिसमें लिखा गया है कि लगातार 400 वर्षों में कितने 29 फरवरी पड़ेगी, या फिर दूसरा क्वेश्चन लिखा गया लगातार 400 वर्षों में 29 तारीख आएगा। 29 तारीख है यहाँ पे, 29 तारीख है और यहाँ पे ये 29 फरवरी, दोनों अलग-अलग क्वेश्चन है। तो जनरली फ्रेंड्स हम लोग जानते हैं कि किसी भी ईयर में अगर लीप ईयर अगर होता है तो उसमें 29 फरवरी आता है, अगर लीप ईयर नहीं होता तो 29 फरवरी नहीं आता है। तो हम लोग लगातार 400 वर्षों में पूछा जा रहा है। तो ये सबसे पहले हम लोग चेक करें कि अगर एक से अगर हम शुरू करें कि अगर एक से लेकर के 100 साल तक में, 100 साल तक में हम लोग 29 फरवरी कितनी बार आएगा। तो जनरली हम लोग जानते हैं कि चौथा साल में लीप ईयर होता है, लेकिन हर चौथा साल लीप ईयर नहीं होता है। जैसे सेंचुरी ईयर, तो सेंचुरी ईयर जब भी आता है तो उसको डिवाइड करना पड़ता है 400 से, ये देखना पड़ता है कि 400 से डिवाइड हो रहा है या नहीं। अगर 400 से अगर डिवाइड होगा तब वह लीप सेंचुरी ईयर कहलाएगा जिसमें 29 फरवरी होता है, और अगर नहीं कटेगा तो वो जनरल है ना ऑर्डिनरी सेंचुरी ईयर होता है जिसमें 29 फरवरी नहीं होगा। तो आप यहाँ से चेक कर सकते हैं, जैसे 4 है, 8 है, 12 है, 16, ये सब सब लीप ईयर है। लेकिन सेंचुरी ईयर जब आप 100 में अगर आ जाइएगा 96 तक तो आपको लीप ईयर मिलेगा, लेकिन 100 में अगर आ जाइएगा तो लीप सेंचुरी ईयर नहीं है। इसलिए हम लोग बोल सकते हैं कि यहाँ पे एक से लेकर के एक से लेकर के 100 तक में जो है आपको 24 टाइम्स ही आपको लीप ईयर मिलेगा। उसी तरह हम लोग 101 से अगर हम चेक करेंगे, आपके पास ये दो, दो सौ तक में अगर देखेंगे तो यहाँ पे भी आपको यानी कि 104, 108, 112 इस तरह जाएंगे तो हम लोग का 196 तक हमको लीप ईयर मिलेगा, लेकिन 200 जो है यह चूंकि सेंचुरी ईयर है, ये, ये हम लोग को 400 से डिवाइड नहीं लगेगा, इसलिए ऑर्डिनरी सेंचुरी ईयर है, इसमें हम लोग का है ना 29 फरवरी नहीं है, मतलब इसमें भी हमको 24 टाइम्स ही मिलेगा। सेम इसी तरह 201 से लेकर के अगर हम देखेंगे, 201 से लेकर के अगर हम लोग 300 तक में अगर देखेंगे, 300 तक में देखेंगे, यहाँ पे भी हम लोग को 24 टाइम्स ही मिलेगा। लेकिन लास्ट में अगर हम लोग 301 से लेकर के अगर 400 तक अगर देखते हैं फ्रेंड, तो देखिए ये भी आपका लीप सेंचुरी है जो कि 400 से आपका कट जा रहा है, मतलब 301 से लेकर के 400 तक में अगर आप देखिएगा तो आपको, तो आपको 25 बार देखिएगा। कितनी बार देखिएगा फ्रेंड, तो ये आपको 25 बार देखेगा। अभी इन सभी को अगर हम ऐड कर देंगे तो ये आपका 97 टाइम्स आएगा। मतलब ये हुआ कि लगातार 400 वर्षों में, लगातार 400 वर्षों में 29 फरवरी जो है आपका 97 टाइम्स बताएगा। नेक्स्ट आता है कि लगातार 400 वर्षों में 29 तारीख हमको बताना है। तो फ्रेंड्स 29 तारीख जनरली हम लोग का हर ईयर में आता है, हम लोग का हर है ना, हम लोग हर महीने में आता है, यानी 29 तारीख जो है हर महीने में आता है, सिर्फ फरवरी को छोड़ करके। फरवरी में कभी आता है तो कभी नहीं आता। तो चलिए हम लोग जानते हैं कि एक साल में, एक वर्ष में जो है, एक वर्ष में हम लोग का ये 12 महीना होता है। कितना महीना होता है? 12 महीना होता है। लेकिन हम इसमें फरवरी को जो है, फरवरी को हम बाहर कर देते हैं। फरवरी को हम क्या करते हैं, ये बाहर कर देते हैं। तो एक मह-, एक वर्ष में, एक वर्ष में हम लोग को फरवरी को अगर बाहर कर देंगे तो हम लोग ये 11 महीना बचेगा। कितना महीना बचेगा फ्रेंड? तो 11 महीना बचेगा। चलिए हम लोग 11 महीने का एक कैलकुलेशन करते हैं। तो हम लोग ये बोल सकते हैं कि एक वर्ष में, एक वर्ष में ये तो कंफर्म है कि 11 बार 29 तारीख आएगा, 11 बार 29 तारीख आएगा। अभी हम फरवरी को बाहर कर दिए, बाद में देखे हैं कि ऐसा कितना फरवरी है जिसमें 29 फरवरी आता है, उसको इंक्लूड कर लेंगे हम लोग। तो यहाँ पे एक साल में हम लोग 11 बार बोलेंगे, क्योंकि फरवरी को अगर बाहर कर दिए तो 11 महीना बचा, तो ये तो कंफर्म है कि एक साल में 11 बार आएगा। तो जब एक साल में अगर 11 बार 29 तारीख अगर आएगा तो टोटल 400 साल में कितनी बार आएगा, 400 साल में तो ग्यारह चौके चौवालीस हो जाएगा, यानी 4400 बार आएगा। कितनी बार आएगा फ्रेंड? तो ये 4400 बार आएगा 400 साल में। लेकिन यहाँ पे अभी आपका 29 फरवरी इंक्लूड नहीं है, क्योंकि हम फरवरी को महीने को बाहर कर चुके हैं। और हमको ये मालूम है कि लगातार 400 वर्षों में, लगातार 400 वर्षों में 29 फरवरी हमको 97 टाइम्स आएगा। तो 97 टाइम्स इसमें ला के ऐड कर देंगे यहाँ पे, ये लगातार 400 वर्षों में जो है उन 97 टाइम्स 29 फरवरी आया, इसको ऐड कर देंगे हो जाएगा डबल फोर नाइन सेवन, यानी इतनी बार 29 तारीख आएगा। ये क्या आएगा? तो ये 29 तारीख आएगा, ना कि 29 फरवरी आएगा। ये होगा मेरा फाइनली आंसर। नेक्स्ट लिखा गया फ्रेंड, यदि गत परसों बृहस्पतिवार था तो रविवार कब होगा? देखिए यहाँ गत परसों मतलब होता है बीता हुआ, बीता हुआ कल। तो यहाँ पे मान लेते हैं ये हम लोग ये टू डे है, ये टू डे है, ये टू डे है, बीता हुआ कल है, ये बीता हुआ परसों, ये बीता हुआ परसों जिसको हम लोग बोलते हैं, है ना, बीता हुआ परसों। यहाँ पे ये हम लोग का बीता हुआ परसों हो जाएगा। ये हमको बोलता है कि यदि गत परसों यानी कि थर्सडे है, ये हमको गिवन है, ये हम लोग का थर्सडे है, ये हमको गिवन है, ये हमको गिवन है। ये परसों है ना बृहस्पतिवार था तो रविवार कब होगा, तो हम लोग नॉर्मली बोल सकते हैं फ्रेंड्स, जब ये थर्सडे है, फ्राइडे है, सैटरडे है, संडे है, मंडे है, हाँ तो हम लोग मंडे नहीं जाना, हम लोग संडे तक ही जाना है। तो पूछ, पूछ रहा है कि संडे कब होगा, तो बोल सकते हैं संडे कब होगा, तो ये तो ऑप्शन से देखना पड़ेगा। तो ऑप्शन में हम लोग ऐसा बोल सकते हैं कि आने वाला कल, जिसको आगामी कल बोलते हैं, ये अगर आज है तो ये आने वाला कल हो जाएगा, इसलिए हम लोग बोलेंगे ऑप्शन में जो दिया रहेगा, ऑप्शन में जो दिया रहेगा, ऑप्शन में हम लोग बोलेंगे आने वाला कल, आने वाला कल, या फिर इसको आगामी कल भी बोला जाता है, या, या फिर इसको जो है, या फिर जो है इसको आगामी कल भी बोल सकते हैं, आगामी कल भी बोल सकते हैं, दोनों चलेगा। यानी ये जो दिन आएगा यही तो हम लोग का होगा, जब ये थर्सडे, फ्राइडे, सैटरडे, ये संडे, यानी संडे यहाँ पे हम लोग को पड़ रहा, संडे यहाँ पे पड़ रहा, जो कि आने वाला कल हो रहा, जिसको हम लोग आगामी कल भी बोल सकते हैं, इसलिए हम लोग का ये हो जाएगा फाइनली आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है हम लोग का इधर, लिखा गया संध्या का जन्म महीने के तीसरे शनिवार को हुआ, तीसरा शनिवार को हुआ, और बोलता है जिस महीने का तीसरा दिन है ना प्रथम सोमवार है, मतलब ये हुआ कि तीन तारीख को जो है, तीन तारीख को हम लोग का ये मंडे दिया गया, तीन तारीख को कौन दिन दिया गया है, ये मंडे, ये हमको गिवन है। और हमको ये बोला गया कि उसका तीसरा सैटरडे को उसका जन्म हुआ संध्या का, तो तीसरा सैटरडे को हुआ। सबसे पहले हमको ये फाइंड करना पड़ेगा कि पहला सैटरडे कितने तारीख को पड़ा है, तब हम तीसरा सैटरडे का दिन फाइंड कर सकते हैं। तो ये हो जाएगा दो तारीख और ये हो जाएगा एक तारीख। ये अगर मंडे है, ये संडे है, तो एक तारीख को हो जाएगा हम लोग का पहला क्या हो जाएगा, एक तारीख को ये मंडे है, संडे है और ये हो जाएगा सैटरडे, एक तारीख को पहला सैटरडे कहलाएगा। लेकिन हमको बोला जा रहा है कि तीसरा सैटरडे को जन्म हुआ, तो हमको बताना है कौन सा तारीख संध्या का जन्म हुआ। तो एक तारीख को पहला सैटरडे पड़ रहा, अगला सैटरडे कब पड़ेगा फ्रेंड्स, तो आठ तारीख को पड़ेगा, इसके बाद अगला कब पड़ेगा, तो आठ और सात पंद्रह तारीख को पड़ेगा, इसलिए फाइनली आपका आंसर फिफ्टीन तारीख कहलाएगा। नेक्स्ट आता है कि वर्ष उन्नीस सौ, वर्ष 2016 में 25 फरवरी है ना, यानी कि आपका ये लीप वर्ष दिया गया, लीप वर्ष दिया गया 25 फरवरी और 5 जून के बीच कुल कितना दिन होगा। तो चलिए हम लोग 25 फरवरी से आते हैं। फरवरी में हम लोग जानते हैं कि फरवरी जो है, फरवरी जो है, ये फरवरी जो है, फरवरी हम लोग का चूंकि लीप ईयर है तो यहाँ पे हम लोग का ये 29 दिन का होगा। कितने दिन का होगा, 29 दिन का होगा। तो 29 दिन में, 29 दिन में 25 फरवरी और इतना के बीच पूछ रहा, क्या पूछ रहा, बीच पूछ रहा। तो 25 फरवरी अगर हो चुका तो फर-, 25 फरवरी काउंट करने की जरूरत नहीं है, मतलब हम लोग फरवरी देखेंगे, फरवरी हो जाएगा, मार्च हो जाएगा, अप्रैल है, मई है, हाँ आपके पास यहाँ पे जून तक हमको जाना है। लेकिन 25 फरवरी अगर हो चुका है तो इसमें 29 दिन में हम लोग का 4 ही दिन बचा, 26, 27, 28, 29, यानी 4 दिन हम लोग का फरवरी का बचा हुआ है। मार्च 31 दिन का होता है, मार्च के बाद अप्रैल 30 दिन का होगा, मई हम लोग का 31 दिन का होगा, लेकिन जून कहाँ तक जाना फ्रेंड, तो ये हम लोग का इतना और 5 जून के बीच बोला, यानी कि इसमें हम लोग को 4 ही तारीख तक जाना है। क्योंकि बीच का मतलब होता है कि दोनों छोर का जो एंडिंग जो बिंदु का है वो काउंटिंग नहीं होगा, मतलब 25 तारीख और 5 जून का गिनती होगा नहीं कि बीच कुल कितना दिन होगा। सभी को नॉर्मली ऐड कर देंगे, फाइनली दिन बताएगा, यानी कि 4 1 5 हो गया, 5 4 1 6, 6 4 10, 0 हाथ में 1 हो जाएगा, एक इसको दे देंगे हो जाएगा 4, 4 3 7, 7 3 10, यानी कि टोटल 100 डेज होगा। तो फ्रेंड्स ये नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास 16 नंबर, जिसमें लिखा गया कि वर्ष 2010 के जून महीने में कितनी बार संडे आएगा। तो फ्रेंड्स ऐसे क्वेश्चन में हम लोग संडे के बारे में या कोई भी दिन अगर पूछा जाए तो वर्ष हम लोग को दिया गया, इसमें उस महीने में कितनी बार कोई दिन अगर आएगा तो उस महीने का सबसे पहला है कि 1 तारीख से हम उसका दिन को चेक करेंगे, है ना। क्योंकि हमसे पूछा जाएगा जून महीने में कितनी बार हम लोग का संडे आएगा, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग ये फाइंड करते हैं कि यहाँ पे एक जून, एक जून 2010 को दिन कौन सा पड़ता है, इसको पहले निकालेंगे। अगर 1 जून का दिन निकलेगा तो उसमें 7 दिन ऐड करेंगे, फिर 7 दिन ऐड करके आगे बढ़ते चल जाएंगे हम लोग। तो सबसे पहले हम लोग निकालेंगे 1 का 1 होगा, जून का 5 हो जाएगा, 2000 का 6 होगा, 10 का 10 होगा, भागफल 2 आएगा। इन सारी चीज़ को आपको मालूम होना चाहिए, अगर नहीं आप जानते हैं तो आप, है ना, आपको जानकारी होना चाहिए इस चीज़ के बारे में, जिसको हम लोग ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। तो देखिए यहाँ पे 10 है, 10 6 16, 16 16 17 18 18 5 23 और 1 24, ये हम लोग का 24 आया, जिसको 7 से अगर डिवाइड देंगे तो रिमाइंडर मेरे पास आएगा 3। कितना आएगा? 3 आएगा। 3 मतलब क्या कहलाएगा फ्रेंड? तो ये मंगलवार कहलाएगा। हमको फाइंड क्या करना है? संडे फाइंड करना है। तो 1 तारीख को हम लोग का आया है क्या? तो 1 तारीख को आया ट्यूसडे, यानी 1 तारीख को आपको ट्यूसडे आया, ये हो गया 2 तारीख, ये हो गया आपका 3 तारीख, ये हो गया 4 तारीख, 5 तारीख। हमको संडे देखना है। तो Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, और ये हो गया 6 तारीख को आपका पहला संडे। पहला संडे कितना को पड़ा फ्रेंड्स? तो 6 तारीख को पड़ा। तो पहला संडे अगर हमको 6 तारीख को पड़ा, हमको पूछा जा रहा है कि उसमें कितनी बार संडे आएगा। तो 6 में अगर हम 7 दिन अगर ऐड करेंगे, 6 में अगर हम 7 डेज अगर ऐड करेंगे तो 7 6 13 तारीख को भी हम लोग का संडे ही पड़ेगा। फिर इसमें अगर हम 7 दिन ऐड करेंगे तो 20 तारीख को भी संडे ही पड़ेगा। फिर अगर इसमें हम 7 दिन अगर ऐड करेंगे तो 27 तारीख को भी हम लोग संडे ही पड़ेगा। मतलब संडे कितनी बार आएगा फ्रेंड? तो वर्ष 2010 के जून महीने में हम लोग कितनी बार संडे आएगा? तो बोलेंगे 1 2 3 4 बार आएगा, इसलिए फाइनली आंसर होगा 4 बार। ये होगा फाइनली आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा गया फ्रेंड्स कि एक सप्ताह, सप्ताह मतलब होता है 7, सप्ताह मतलब कितना होता है? 7 होता है। अगर हम बोलते हैं 2 सप्ताह तो 2 को 7 से गुना करते हैं, 3 सप्ताह 3 को 7 से गुना करते हैं। तो यहाँ लिखा है एक्स सप्ताह, यानी एक्स को हम लोग 7 से गुना करेंगे और का मतलब प्लस हो गया, और वाई दिन में टोटल कितना दिन होगा? तो बोलेंगे सेवन एक्स और प्लस, यानी कि हो गया इधर सेवन एक्स हो गया और प्लस वाई, यानी फाइनली अगर देखा जाए तो सेवन एक्स प्लस वाई यही हम लोग का फाइनली आंसर कहलाएगा। क्योंकि डिजिट नहीं है कि इसको हम ऐड करके लिख देंगे, ये हम लोग का एक्स वाई दिया गया, इसीलिए हम लोग का फाइनली इसी फॉर्मेट में हम लोग का आंसर कहलाएगा।
नेक्स्ट लिखा, तीस दिन के एक माह में पांच शनिवार आता है, कितने महीना, कितना शनिवार आता है, पांच शनिवार आता है, तो माह का प्रथम दिन बताना है। तो चलिए यहाँ पे पांच बार शनिवार आता है, तीस दिन का महीना है, है ना, तो हमको बताना है कि उस माह का प्रथम दिन क्या होगा, ठीक है। तो फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे हम लोग क्या पूछ रहा है कि तीस दिन का एक महीना है जिसमें पांच बार शनिवार आया है, तो माह का प्रथम दिन क्या होगा। तो चलिए हम लोग ये तो ऑप्शन के थ्रू हम लोग देखा जाएगा। अगर पांच बार शनिवार है तो सबसे पहला हम लोग का चांसेस बनेगा कि एक तारीख को, एक तारीख को हम लोग मानते हैं फ्राइडे, एक तारीख को फ्राइडे मानते हैं। एक तारीख को अगर फ्राइडे अगर मानते हैं तो हम लोग का पांच बार शनिवार आना चाहिए। चलिए चेक करते हैं। देखिए एक तारीख को अगर फ्राइडे अगर मानते हैं तो दो तारीख को हम लोग का पहला पड़ेगा सैटरडे, दो तारीख को क्या पड़ेगा, सैटरडे पड़ेगा। और दो तारीख को अगर हम सैटरडे अगर लेंगे तो अगला हो जाएगा दो और सात यानी नौ हो जाएगा, नौ और सात सोलह हो जाएगा, सोलह और सात तो सोलह में अगर सात जोड़िएगा तो सोलह, सोलह चार बीस, बीस और तीन तेईस यानी ट्वेंटी थ्री को भी हम लोग का क्या पड़ेगा, तो ये हम लोग का सैटरडे पड़ेगा। तीस तारीख को भी क्या पड़ेगा फ्रेंड, तो ये हम लोग का सैटरडे पड़ेगा। यानी कि अगर एक तारीख को अगर हम फ्राइडे अगर माने हैं तो हम लोग का दो तारीख को हम लोग का संडे पड़ जाएगा, एक तारीख को फ्राइडे, दो तारीख को सैटरडे पड़ेगा। और सात, दो और सात नौ, नौ सात सोलह, सोलह और सात सोलह, तेईस तारीख को आएगा। और तेईस में अगर हम सात दिन अगर जोड़ेंगे तीस तारीख पड़ेगा। मतलब अगर हम एक तारीख को फ्राइडे मान रहे हैं तो हम लोग का यहाँ पे एक दो तीन चार पाँच बार हम लोग का सैटरडे दिख रहा, ठीक है। और हमको यही बोला कि तीस दिन के एक माह में पांच बार सैटरडे आता है तो माह का प्रथम दिन होगा। तो माह का प्रथम दिन हमको क्या मानना पड़ेगा फ्रेंड्स, तो हमको फ्राइडे मानना पड़ेगा, ठीक है। नेक्स्ट आता है हम लोग का क्वेश्चन लिखा गया कि मोहिनी नौ दिन पहले, नौ दिन पहले सिनेमा देखने गई थी और वह सिनेमा देखने सिर्फ थर्सडे को जाती है, तो आज सप्ताह का कौन सा दिन है। तो देखिए यहाँ पे ये नौ दिन पहले सिनेमा देखने गई, नौ दिन पहले सिनेमा देखने गई और आज जो है ये टुडे, आज जो है हमको दिया गया है कि आज जो है सप्ताह का कौन सा है ना, वह सिनेमा देखने सिर्फ थर्सडे को जाती है, वह सिनेमा देखने सिर्फ थर्सडे को जाती है, तो आज सप्ताह का कौन सा दिन है। तो यहाँ पे नौ दिन पहले सिनेमा यानी कि वह नौ दिन पहले सिनेमा यानी कि ये हम लोग का थर्सडे का दिन दिया गया है, क्योंकि वह सिनेमा देखने सिर्फ थर्सडे के दिन ही जाती है। लेकिन यहाँ पे ये जो दिन है वो नौ दिन पहले है, नौ दिन पहले। तो हम लोग जानते हैं फ्रेंड्स अगर पीछे अगर जाना हो तो, तो के लिखा रहे से लिखा रहे काउंट होता है। मतलब ये एक दिन हो गया, दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, नौ दिन पहले वो सिनेमा देखने गई थी, जो कि दिन हमको दिया हुआ है। और हमसे पूछा जा रहा है कि आज सप्ताह का कौन सा दिन होगा, यानी ये दिन आपको फाइंड करना है कि ये क्या होगा। तो नॉर्मली आगे बढ़ सकते हैं, अगर थर्सडे है, Friday Saturday Sunday Monday Tuesday Wednesday Thursday Friday और ये हो जाएगा हम लोग का ये सैटरडे। मतलब आज हम लोग का सप्ताह का कौन दिन होगा फ्रेंड, तो ये हम लोग का हो जाएगा सैटरडे। लास्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, आज के वीडियो का, जिसमें लिखा गया यदि किसी महीने के तीसरे शनिवार को सत्रह तारीख है, मतलब ये सिंपल सी बात है कि सत्रह तारीख को जो है, सत्रह तारीख को जो है ये हमको दिया गया है सैटरडे, सत्रह तारीख को सैटरडे है। तो पूछा जा रहा है कि उस महीने के चौथे बुधवार को क्या तारीख होगी, चौथे बुधवार को। तो हम लोग जानते हैं कि चौथा बुधवार अगर हमको फाइंड करना, सबसे पहले हमको पहला बुधवार को हमको निकालना पड़ेगा। पहला बुधवार कितना तारीख को पड़ता है, पहला बुधवार कितना तारीख को पड़ता है। तो इसके लिए सबसे पहले हम लोग एक तारीख का दिन निकालते हैं। क्या निकालेंगे फ्रेंड्स, एक तारीख का दिन निकालते हैं कि एक तारीख को कौन से दिन हम लोग का आ रहा है। तो डिफरेंस हम लोग हो जाएगा सिक्सटीन का, अगर इसको सेवन से डिवाइड देंगे तो रिमाइंडर आ जाएगा मेरे पास दो। मतलब दो दिन अगर इसमें अगर हम माइनस करेंगे, दो दिन अगर माइनस करेंगे तो थ-, तो सैटरडे से पहले फ्राइडे, और फ्राइडे से पहले ये हो जाएगा थर्सडे। यानी कि हम लोग का एक तारीख को दिन कौन सा आया फ्रेंड, तो हम लोग का आया थर्सडे। लेकिन हमको क्या फाइंड करना है, हमको फाइंड करना है कि महीने का तीसरा सैटरडे, तीसरा सैटरडे को कौन सा दिन होगा। तो तीसरा सैटरडे, पहला सैटरडे हमको निकालना पड़ेगा। तो हमको पहला सैटरडे हमको निकालना पड़ेगा। तो पहला सैटरडे हम लोग का देखिए ये एक तारीख है, ये हो गया दो तीन चार पाँच छः, यानी कि हम लोग के एक तारीख को थर्सडे फ्राइडे, ये हो गया थर्सडे फ्राइडे सैटरडे, यानी पहला सैटरडे हम लोग का पड़ रहा तीन तारीख को। पहला सैटरडे कितना को पड़ रहा फ्रेंड्स, तीन तारीख को पड़ रहा है। एक तारीख को थर्सडे है, दो तारीख को फ्राइडे है और तीन तारीख को सैटरडे, यानी इस महीने का पहला सैटरडे जो है हम लोग का कितना को पड़ रहा, तीन को पड़ रहा। हमसे पूछा जा रहा कि तीसरा सैटरडे कितना तारीख को पड़ेगा, तीसरा सैटरडे को है ना, यानी उस महीने के तीसरे, तीसरे सैटरडे, तीसरे शनिवार को सत्रह तारीख है, तो उस महीने के चौथे बुधवार, अच्छा हमसे बुधवार पूछा जा रहा है, चौथे बुधवार को क्या तारीख पड़ेगा, तो हमको चौथे बुधवार को पूछ रहा है, तो हम लोग को चार तारीख को, चार तारीख को हम लोग बुधवार पड़ेगा, चार तारीख को बुधवार पड़ेगा, ये तीन हो जाएगा, ये चार हो जाएगा। यानी ये हम लोग का थर्सडे है, फ्राइडे सैटरडे, यानी थर्सडे फ्राइडे सैटरडे संडे, ये हो जाएगा, ये थर्सडे है, फ्राइडे सैटरडे संडे, ये हो गया आपका ये मंडे, ये हो गया आपका ट्यूसडे, और ये हो गया आपका ये वेनसडे, बुधवार। यानी कि हम लोग बुधवार यहाँ इधर नहीं लिखते हैं, इधर लिख देते हैं यहाँ पे। एक तारीख को, एक तारीख को हम लोग का थर्सडे पड़ रहा, तो एक तारीख को अगर हम लोग का थर्सडे अगर पड़ रहा फ्रेंड, तो ये हो गया दो तारीख, तीन तारीख, चार तारीख, पाँच, छः, सात तारीख, ठीक है। यानी एक तारीख को थर्सडे है, Friday Saturday Sunday Monday Tuesday Wednesday, यानी पहला बुधवार, उस महीने का पहला बुधवार कितना को पड़ रहा फ्रेंड, तो हम लोग का सात तारीख को पड़ रहा। और हमसे पूछा जा रहा कि महीने के अगर तीसरा सैटरडे को सत्रह तारीख है, यानी कि सत्रह तारीख को जो है, सत्रह तारीख को अगर तीसरा सैटरडे है, तो पहला बुधवार हमको फाइंड करना था। तो पहला बुधवार हम लोग का पड़ रहा कितना को, तो पहला बुधवार हम लोग का पड़ रहा सात तारीख को, यानी पहला बुधवार हम लोग को पड़ रहा सात तारीख के। और हमसे पूछा जा रहा कि तो महीने का चौथा बुधवार को क्या तारीख होगा, तो सात सात करके ऐड कर देंगे, चौदह तारीख को हम लोग को दूसरा बुधवार पड़ेगा, इक्कीस को तीसरा बुधवार पड़ेगा, हम्म, यानी कि हम लोग का पहला बुधवार यहाँ, दूसरा बुधवार यहाँ हो गया, तीसरा बुधवार या चौथा बुधवार हम लोग पड़ेगा 28 तारीख को। इसलिए हम लोग का फाइनली आंसर क्या हो जाएगा फ्रेंड, तो हम लोग का 28 तारीख ही होगा, जो कि हम लोग का चौथा बुधवार पूछ रहा। क्या बुधवार पूछ रहा था, तो फोर्थ वेनेसडे के दिन पूछा जा रहा। तो फ्रेंड्स उम्मीद करते हैं कि आप इस तरह से वीडियो को एंड तक देखते रहिएगा तो आपको काफ़ी ज़्यादा नॉलेज मिलेगा और आप इस तरह से है ना, अ, अ, आप इसका फ़ायदा उठा सकते हैं। तो फ्रेंड्स बस आपसे उम्मीद है कि आप वीडियोस को एंड तक देखिए और वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, कमेंट और शेयर करते रहिए, ताकि हमें भी और हौसला मिले और हम वीडियोस को और ज़्यादा से ज़्यादा उत्साह के ता-, के साथ बना सके। तो फ्रेंड्स इसके लिए आपको वॉच करने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद, थैंक यू।